नमस्कार, मैं नीता दियोलिया उत्राखनमुक्त शुद्याले यूग इभाग की ओर से आपका स्वागत करती हूँ हर्पदी पिकामा वड़ित पंद्रा आसनों में बढ़ते विक्रम में जो अब अभ्यास करने जा रहे हैं पुरिध कर्मासन का अभ्यास हैं तो आए अभ्यास प्रारम करें। दुनों पैरों को दंडवत सामने की औंप फैल आले। आप पज्रासन की स्थीती में जाकर यह अभ्यास करते हैं। तो आप तोनों पैरों को मोल्ड कर इस प्रकार से'm मोड कर एडियों के उपर बैठते हैं इस प्रकार आप एडियों के उपर बैठते हैं जो इसके अंतिमिस्थिती होती है इसमां आप अपने पंजों के अगरभाग को बाहर की ओर निकाल कर रखते हैं देखे किस प्रकर आपको निकाल ला है और हल्की आगी की ओर आएंगी आपके पंजे यहाँ आपकी अंतिमिस्थिती हैं जिसमा आप अपनी एलियों पर दबाव डालते हैं और कमर को सीधा रखकर दोनों हातों को गुपां के उपर रखते हैं कि आपका कुमासन का अभ्यास अंतिमिस्थिती में आपके बन गर सकते हैं यदि आप साइज मैसूस कर रहे हैं इस अभ्यास का सिधा प्रभाव आपकी अंकिल जॉंस पर बढ़ता है तो धीरे धीरे आप अभ्यास की समय को बढ़ा सकते हैं पंदला से तीस तीस से एक मिनट अभ्यास क्रम को बढ़ा सकते हैं अभ्यास पूर उने के बाद आँखे खोल कर पंदला समानी स्थिति में लाते वे आप अज्रासन की स्थिति में या दंडासन की स्थिति में विश्राम करेंगे पैरों को आप दंडासन में पहला लीजिए तो आईए इसके कुछ समानी सा और आपको ध्यान में रखनी है। यादिए आप Vajras Canvas की स्थिती में नहीं बैट पाते हैं आपके पैरों के जोड़ों पर कड़ापन है। मांसपेश्या कड़ी हैं तो हो सकता है आपको अजरासिन की स्थिति में भी दिखकर दो उस इस्थिति में आप इसका अप्यास नहीं कर पाएंगे यदि आप अजरासिन का अप्यास कर लेते हैं पर पंजो को बाहर के और निकालने में जो आपकी घुटनों पर और आपकी टखनों पर दबाव आता है यदि आप बहुत अधिक दर्ज महसूस करते हैं तो सीधे अपनी एडियों को न दबाएं तो कि इसका सीधा प्रभाव आ आपको दबाव डालना है और कोशिश करने हैं कमरगर दन सीधी करने की जोर्जबर्दस्ती अभ्यास नहीं करना है कोई भी अभियास जोर्जबर्दस्ती ना करें देरे देरे उसकी स्थिति में जाने का प्रयास करें कृतलिक तो आईए इसके कैश लाप कर चाने सामों अब्यास कमरतर और साइटिका दर्थ के लिए काफी हद तक आराम पहुंचाता है। यह अब्यास आपके पैरों के जोरों को लचिला कर प्रजान करता है। तो इसके कुछ सामान्य लावन में जाने। और पुना हाम सामान्य स्थिती में विश्रान की स्थिती में लटाएंगे। दुन हाथों को पीचे के उप्षेलाते वे, पैरों में मिश्चितुरी बनाते वे, आके बंदखते वे शरीडिला चोड़ें। इसके कार।